Welcome to Momin Jahangir Academy. Students, आज के लेक्चर में ये मैथ्स पजल है। इसमें स्टूडेंट्स हमने ये वैल्यू को फाइंड आउट करना है। स्टूडेंट्स 11 11 ज़ा 121 होता है, जबकि ये 4 के इक्वल है, डैट इज़ इम्पॉसिबल। इसी तरह से स्टूडेंट्स 22 को 22 से मल्टीप्लाई करें तो 484 आता है, और ये 16 के किस तरह से इक्वल है, ये तो इम्पॉसिबल है। तो चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं यहाँ कौन सा लॉजिक यूज़ हुआ है। स्टूडेंट्स यहाँ 1 और 1 को ऐड किया गया है, 1 plus 1 is equal to 2। यहाँ भी स्टूडेंट्स इन दोनों नंबर्स को ऐड किया गया है, 1 plus 1 is equal to 2। इसके बाद स्टूडेंट्स इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लिया गया है, 2 2 ज़ा 4। तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये 4 आया है। नेक्स्ट ऑब्वियसली जिस तरह से ये स्टेप, अ, किया गया है इसी तरह से सेकंड स्टेप भी करेंगे, इन दोनों नंबर्स को ऐड करेंगे, 2 plus 2 is equal to 4, 2 plus 2 is equal to 4। और अब स्टूडेंट्स इन दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लेंगे, 4 4 ज़ा 16। तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये 16 आया है। अब स्टूडेंट्स थर्ड स्टेप में तो आप समझ गए होंगे कि इसको किस तरह से सॉल्व किया जाएगा। ऑब्वियसली स्टूडेंट्स इन दोनों की एडिशन करेंगे, 3 plus 3 is equal to 6, और इन दोनों नंबर्स की भी एडिशन हो जाएगी, 3 plus 3 is equal to 6। अब फाइनली स्टूडेंट्स इन दोनों नंबर्स की मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे, 6 6 थर्टी सिक्स। तो ये स्टूडेंट्स हमारा आंसर है 36। So it was the maths puzzle. Now do subscribe, like and share this channel. Thanks a lot. Allah Hafiz.